आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है siddhant agnihotri, study glows पे आपका दोस्तों UPSC का रिजल्ट आ गया है और हम सारे टॉपर्स की स्ट्रैटेजी, बायोग्राफी और इंटरव्यू लाने की कोशिश करेंगे। तो भाई इसमें सबसे पहले है रैंक 1 shubham kumar, हम उनको बहुत बहुत बधाई देती है। और shubham kumar ने सिविल सर्विसेज को टॉप किया है 2020 के सिविल सर्विसेज को। क्या बात है, वेरी वेरी गुड। चैनल को सब्सक्राइब करें, इंस्टा पे फॉलो करें, टेलीग्राम पे आ जाए। तो भाई shubham kumar जो है वो टॉपर रहे हैं। यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन ने कल अपना रिजल्ट जो है वो डिक्लेयर किया और बिहार से आते हैं। सबसे बड़ी बात, बिहार भाई आईएएस के लिए ही जाना जाता है। बिहार में स्टूडेंट जो है वो आईएएस की तो ज़रूर तैयारी करते हैं। आपको बता दूं कि shubham kumar जो है वो आईआईटीएन है। इनका कल मैं इंटरव्यू देख रहा था तो shubham kumar ने काफ़ी कुछ बताई। इनके माताजी, इनके इसके वैसे पिताजी जो है देवानंद, वो ग्रामीण बैंक में मैनेजर हैं और माताजी जो है वो हाउस वाइफ है। अब shubham kumar बताते हैं, सबसे बड़ी बात है दोस्तों कि इनको ज़बरदस्त सपोर्ट था परिवार का, इनको शानदार सपोर्ट था बचपन से ही। कटिहार से है ये, कटिहार के गांव में इनकी पढ़ाई हुई और इनकी माताजी बताती हैं कि 1 से लेकर 10 तक वह ये थ्रू आउट टॉपर रहे और बहुत ही गंभीर थे। जब इनसे पूछा कि क्या शुभम शैतानी करते थे, बोला बिल्कुल नहीं, कोई चंचल कुछ भी नहीं था इन, इनके अंदर, बस पढ़ाई पढ़ाई पढ़ाई। और अपनी पढ़ाई को लेकर इतना गंभीर थे shubham kumar, इतना जबरदस्त डेडिकेशन था कि अपनी माता जी से अच्छा खाना भी नहीं बनवाते थे। कई बार मम्मी कहती थी, क्योंकि बाहर रहते थे भाई, पहले पटना में चले गए फर्स्ट से लेकर टेंथ तक। shubham kumar बताते कि एक बार क्या हुआ था कि वैसे इनका सब्जेक्ट एंथ्रोपोलॉजी था, इनका ऑप्शनल, तो ये बताते हैं कि एक बार क्या हुआ था कि मेरा एक गणित का सवाल गलत कर दिया था टीचर ने, मास्टर ने। तब मुझे पता चल गया था कि गांव मतलब यहाँ से मुझे बाहर निकलना पड़ेगा। हालांकि shubham kumar ये भी बताते हैं कि भाई देखो, UPSC की तैयारी कहीं से भी हो सकती है, कहीं पे भी बैठे हुए हो सकती है, कोई स्पेशल कोचिंग कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन shubham kumar ये भी बताते हैं कि भाई मैं टेंथ के बाद, उसके बाद फिर ये पटना आ गए, तो पटना में ही फिर उन्होंने पढ़ाई की। तब बताते कि माता पिता काफ़ी रोए बहुत ज़्यादा कि कैसे जा रहे हो, कैसे रहोगे। लेकिन shubham kumar ने बोला कि ये बहुत ज़रूरी है, बचपन से इनको आईएएस बनना था, बचपन से इनका सपना था आईएएस बनने का। जब इनसे पूछा गया कि आपने आईपीएस क्यों नहीं लिया, बोला कि नहीं नहीं मुझे आईएएस ही बनना था। तो थ्रू आउट द टॉपर रहे ही। और उसके बाद shubham kumar ने पटना में रह के पढ़ाई की और फिर इन्होंने आईआईटी क्रैक किया। यस, ऑल इंडिया रैंक 1। इस बार थोड़ा ये हो रहा है कि बहुत सारे आईआईटीएंस हैं, बहुत सारे इंजीनियर्स हैं जिन्होंने इस एग्जाम को क्रैक किया है। टीना डाबी की बहन रूबी डाबी ने भी इस एग्जाम को क्रैक किया, 15वीं रैंक है, वो भी उन्होंने भी टॉप किया है। तो आईआईटी बॉम्बे के एलुमनस हैं, बीटेक डिग्री इन्होंने आईआईटी से ली और हमको पता है कि आईआईटी में कितनी ज़्यादा मेहनत लगती है। तो कहने का मतलब वही है कि बचपन से ही बहुत मेहनती थे shubham kumar ने, बहुत मेहनत की है और भाई उनकी मेहनत का फल उनको आज मिल रहा है। एकदम हड्डियां गला दी हैं इस एग्जाम के लिए और इस एग्जाम के लिए आपको हड्डियां गलानी पड़ती हैं। अब इससे पहले हम आगे बढ़े दोस्तों, हमने भी UPSC का Foundation course चलाया है, तो आप जरूर इस कोर्स को अवेल करें। 2 अक्टूबर को एक महा टेस्ट होने वाला है, उसमें हम स्कॉलरशिप देंगे। रैंक वन को UPSC Foundation course हमारी तरफ से बिल्कुल फ्री मिलेगा। टू थ्री फोर फाइव को UPSC Current affairs का कोर्स फ्री मिलेगा। तो आप बिल्कुल इस टेस्ट को दें। जैसे UPSC का एससी का एग्जाम होता है, क्वेश्चन लेवल थोड़े से टफ रहेंगे, वैसा ही होगा। और डेली टेस्ट तो हो ही रहे हैं। I hope शाम पाँच बजे डेली टेस्ट होता है, आई होप आप उनको अटेम्प्ट कर रहे होंगे दस अक्टूबर को। भाई अब आपके पास बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। शुभम कुमार एक इंस्पिरेशन है, कि मिसाल है। साथ ही साथ मेरा मेंटोरशिप प्रोग्राम है जिसमें मैं पिछले सात साल के पेपर्स डिस्कस करवा रहा हूँ, तो वो बहुत अच्छे से दो ऑलरेडी पेपर डिस्कस हो चुके हैं दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार बीस, दो हज़ार उन्नीस के। तो आप ज़रूर इन कोर्सेज को अवेल करें, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। ये लिस्ट है शुभम कुमार, जागृति अवस्थी, अंकिता यादव, यश जुल्का, ममता यादव, ये पूरी की पूरी लिस्ट है। कोशिश करूंगा कि टॉप टेन टॉपर्स, मतलब इन टॉपर्स की मैं वीडियोस लाऊं और जो इन्होंने स्ट्रैटेजी बनाई है, जो किस तरीके से, अभी शुभम कुमार ने ये नहीं बताया कि उनकी प्रॉपर स्ट्रैटेजी क्या थी। वैसे आपको बता दूं कि शुभम कुमार ऑलरेडी सर्विसेज में थे, ये इनका तीसरा अटेम्प्ट है। पहला अटेम्प्ट तो ऐसे ही इन्होंने दे दिया था। फिर दो हज़ार उन्नीस में, दो हज़ार अठारह में पहला अटेम्प्ट दिया, दो हज़ार उन्नीस में जो इन्होंने अटेम्प्ट दिया उसमें इनकी रैंक टू नाइन्टी थी, तो इनको डिफेंस सर्विसेज मिली हुई थी। ये ऑलरेडी काम कर रहे थे, इनकी ट्रेनिंग चल रही थी। और इसी दौरान इन्होंने इस साल का एग्जाम दिया दो हज़ार बीस का, और बस इनकी रैंक वन आई। बताते हैं कि मैंने अपने जब पिताजी वो सीढ़ियों से उतर रहे थे तो पिताजी को फ़ोन किया शाम को, तो पिताजी ने पूछा कि भाई क्या हुआ, कैसा रिजल्ट आया? तो इन्होंने बोला पापा हम टॉप किए हैं, हमारी रैंक वन। तो पिताजी बोले अरे फिर से बोलो, कहते पापा हम टॉप किए हैं। तो किसी एकदम मतलब दोनों ही इमोशनल हो गए। और उसके बाद फिर फोन्स का तांता लग गया, इंटरव्यूज का तांता लग गया। तो ये तीसरा अटेम्प्ट है सिविल सर्विस में, ठीक है। इससे पहले इनकी टू नाइन्टी रैंक थी और जैसा कि मैंने बताया इनका ऑप्शनल सब्जेक्ट जो था वो था एंथ्रोपोलॉजी। एक और चीज़ बता दूं कि जब इन्होंने आईआईटी बॉम्बे के आईआईटी बॉम्बे जब इन्होंने इन्होंने पढ़ाई पूरी कर दी थी तो ये अमेरिका में भी गए थे एज अ रिसर्चर, इन्होंने वहाँ पे जॉब किया था और वहाँ से इनके पास अच्छी खासी जॉब थी। अपनी जॉब छोड़ के इन्होंने UPSC सिविल सर्विसेज की, क्योंकि भाई सपना तो यही था ना। और ये बताते हैं कि अमेरिका में जो एक्सपीरियंस था, मैंने ये देखा कि भारत और अमेरिका में बहुत गैप है, तो इसीलिए हम चाहते हैं कि हम देश के लिए काम करें, आईएएस के लिए काम करें, ये चीज़ है। नीतीश कुमार ने बधाई दी, रूरल डेवलपमेंट मिनिस्टर पंचायती राज शांडिल्य गिरिराज सिंह ने बधाई दी, हर किसी ने UPSC मतलब शुभम कुमार को बधाई दे रहे हैं। तो ये चीज़ है। अब वही है कि इन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत की, सर्विस में रहते हुए भी आपको लगातार पढ़ाई करनी पड़ती है। ये उसके बाद दिल्ली आ गए, पटना के बाद ये दिल्ली आ गए, मतलब अब पटना के बाद तो मतलब आईआईटी बॉम्बे चले गए और उसके बाद फिर दिल्ली आ गए। दिल्ली में कुछ टाइम रही है, वहाँ पे इन्होंने अपनी जो प्रिपरेशन है वो शुरू की और उसके बाद इस एग्जाम को क्रैक कर दिया। अब proper strategy, full fledged video हम लेके आएंगे। शुभम कुमार से हम कोशिश करेंगे कांटेक्ट करने की, और अगर वो हमको इंटरव्यू देंगे तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो जहाँ पे भी इंटरव्यू देंगे हम आपको स्ट्रैटेजी जरूर बताएंगे। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.